आयोध्या में ये रामूत्सव जारी है भगवान राम के दर्शन के लिए दुनिया भर से श्रधालू पहुंच रही है आज दर्शन पूजन का तीसरा दिन है यहाँ पहुंचने वाले भक्तों की तादा 10 लाख के पार पहुंचने वाली है आयोध्या से देखिए हमारे सुम दोर है राम मंदिर का और व्यवस्ता आप देख लिए शुबह 6 बजे से पहले 7 बजे से दर्शन शुरू होते थे लेकिन अब 6 बजे से दर्शन शुरू कर दिये गए हैं रात 10 बजे तक आप आराम से बिना भीड़ भार के भगवान राम लला के दर्शन कर सकते हैं इसके सोचिये अभी दो ही दिन हुए है जब पबलिक के लिए दर्शन खोले गए हैं तीन करोड से जादा की धनराशी जो है इतना दान शुरू जो है वो राम लला ट्रस्च के अंदर कर चुके हैं और अभी तो ये दो दिन हुए हैं सिल्चला लगातार जारी है पुलिस विवस जो हैं से बाबा जी मेराज कुमारदास अजद्या अनमान गड़ी से जी आपको लगातार दर्शन कर रहे हैं रोज दिख रहे हैं दर्शन तो अभी नहीं किये हैं ले इन दर्शन लोग को करवाके उससाहिश करते हैं संक बजा के इनका बिम्र्णन करते हैं जो दो बिरेस से लोग आये हैं हमारे पुलिस कर्मी फोजी जो हमारी बहने जो डूटी पे लेगे हैं इनके मनमबल को मैं उससाहित करता हूं भगवान से बिंती करता हूं कि ऐसा धरम नगरी इतने इतने साल के बाद आज भगवान का घर इतना प्यारा बना यहां देश-विदेश से लोग आये इस पावन धरती में इन नगरी धन्य हो गया और यहां पर जो जो लोग ने कदम रखा उनके माबाब का असिर बात था कि उन लोग यहां के धन्य हो गये लोग पर पहुच रहे हैं और आप तस्वीरे यहां पर जो है और देख सकते हैं कि किस तरीके से व्यवस्था काफी अच्छी यहां पर व्यवस्था की हुई है मिलान इटली में रहते हैं बस राम दर्शन किया आये हैं आपका पहुचे यहां पर अभी पहुचे वे एक हफता हो गया आयोध्या में हैं दो दिन से लेकिन कुछ भी ऐसा आसुविधाय नहीं है सब चीज प्रॉपर लिए आयोध्या में हैं रामलेला के दर्शन हो गए है यह बताईए कि अब आयोध्या कैसी लग रही है आपको लग रहा है पूरा सुरूप बदल गया है एक मस्पिरिचुल वाइब है करके बहुत अच्छा लग रहा है यहां के इतना भक्ति इतना भक्ति भाव और कहीं भी नह सुकुनमिल रहा है इक हर जिकेश राम के चैन्ट से अभी तक दर्शन हुए है अप नई से लग रहे हैं आप टो भीड कम लग रहे हैं वह बहूत बढ़ी नाम और राजप्रोईते हैं likely पहले दिन जसे बहुत भीड थीड़ वह बैस्ता लग रही है आपको लग रहा है आ तब से हम लोग इंतिजार करें थे कि जाना है गर की हां तक बोलना चाहते हैं रामलाला के बारे में कुछ बोलेंगे बताएंगे कितना मन है दर्शन करने का बहुत परिवार जो है इस तरीके से दर्शन करने के लिए आरे हैं अधाजय सपना था कि एक संग भारत का सपना सर मोदी जी फाइनल है इसमें क्या सुनना है क्या सुनाना है फाइनली है वो तो मोदी जी चारसो पचास पार हो जाएगा भीड भाड किसी तरह की यहां पर नहीं दिखाई दे रही है व्यवस्ता को इस वक्त यूपी पुलिस प्रशाशन ने बहुत सुचारू रूप से मंदिर में किया हुआ है